हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन, आप देख रहे हैं Dileep tailors एंड boutique. और आज के वीडियो में देखेंगे चौकोन गले पर पाइपिंग लगाने के लिए। बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो है क्योंकि चौकोन गले पर पाइपिंग लगाने पे बहुत से बिगिनर्स को दिक्कतें आती हैं। तो आज मैं आप लोगों को यहाँ पर क्लियरली समझाऊंगा कि किस तरीके से चौकोन गले पर पाइपिंग लगाएंगे और पाइपिंग अगर थोड़ा बहुत मिस्टेक भी हो जाता है तो उसको सुधारना कैसे है। तो वीडियो पूरा अंत तक देखिएगा। ये जो रेड कलर का पाइपिंग है ये आपको उरेब कटिंग करना है। एक इंच का कटिंग करेंगे, मैक्सिमम सवा इंच, उससे ज़्यादा कभी भी पाइपिंग पट्टी को कटिंग नहीं करना है। और ध्यान इतना रखेंगे उरेब काटना है। तो ये दो अलग अलग पट्टियां हैं, इन्हें दोनों को ज्वाइंट कर लेते हैं। और ज्वाइंट करने का जो तरीका मैं हमेशा बताता हूँ कि तिरछी ज्वाइंट यहाँ पर लगाएंगे। तिरछी ज्वाइंट लगाने का बेनिफिट क्या होता है, इसमें आपको बेनिफिट ये होता है कि जब हम इसको मोड़ते हैं तो ज्वाइंट जो है एक दूसरे से टकराते नहीं हैं और वहाँ पर आपका जो पाइपिंग मोटा हो जाता है वो मोटा नहीं होगा। तो ये एक बहुत ही अच्छा बेनिफिट इसका हो जाता है। ये इस प्रकार से ज्वाइंट लगा करके कर लेंगे कटिंग। कटिंग करने के बाद इसको हमें ये जो जॉइंट है इसको ओपन कर लेना है ये इस प्रकार से, ताकि बिल्कुल भी यहाँ पर मोटा ना हो। और फिर किनारे से मोड़ना है, ये इस तरह से इतना मोड़ लेंगे। यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कितना मोड़ेंगे। ये इस प्रकार से जो है इतना मोड़ करके एक सिलाई हम यहाँ पर पूरा चला लेंगे। ये ऐसा, ये पूरी सिलाई हमें यहाँ पर चला लेनी है। तो ये हमने पूरा सिलाई लगाया। ज़रूरत होगा तो किनारे किनारे इस पे कर लेंगे कटिंग। और कटिंग करने का तरीका देखेंगे किस प्रकार से हम इसको काटते हैं। ये इस तरीके से जो है हम इसको कॉर्नर से, ये अगर एक्स्ट्रा थोड़ा बहुत कहीं पर भी आपको लगता है तो ये इस तरह से काट करके निकाल देना है। सिलाई के बाद जितना भी कपड़ा एक्स्ट्रा है ऊपर का ये काट करके निकाल लेंगे। तो ये हो जाएगा आपका हल्का सा फिनिशिंग। इसके बाद बात आती है चौकोन गले पर लगाने के लिए। तो फॉर्मूला बिल्कुल सेम रहेगा। देखिए ऊपर से हम इसको फिट करना चालू करेंगे। ये इस तरह से यहाँ पर रख करके हम इसको फिट करेंगे, बिल्कुल किनारे से सिलाई लगा करके। कपड़ा और पाइपिंग दोनों एक बराबर रहना चाहिए और किनारे किनारे इसमें सिलाई लगाना है। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, मार्जिन वगैरह इसमें बिल्कुल क्लियर आप लोगों को समझना है ताकि पाइपिंग लगाने में परेशानी ना हो। और चौकोन गले की खास बात यहाँ पर ध्यान देंगे, जब हम यहाँ पर आएंगे इस राउंड पे तो ये इस तरह से सुई अंदर रखना है और उसके बाद कपड़ा और पाइपिंग दोनों को घुमा लेंगे। सुई अंदर ही रखेंगे, कपड़ा पाइपिंग दोनों घुमा लेंगे। उसके बाद सिलाई आगे बढ़ाना है। ये बहुत ही बेसिक ट्यूटोरियल दे रहा हूँ मैं आप लोगों को ताकि चौकोन गले की जो प्रॉब्लम सभी लोगों को आती है वो ना आए। यहाँ पर भी देखेंगे जब हमें राउंड घुमाना है तो सुई अंदर रखेंगे और कपड़ा और पाइपिंग दोनों एक साथ ये इस तरह से घुमाया के फिर से सिलाई आगे बढ़ा लेना है और उसके बाद ये पाइपिंग जो है पूरा फिट हो जाएगा।
तो ये इस तरीके से हमने कर दिया इसको पूरा फिट। और इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी है चौकोन गले के लिए, यहाँ पर हमें कट लगाना है। देखिएगा किस तरह से हम कट लगाएंगे। तो ये जो कोना है यहाँ पर एक कट लगाएंगे। चौकोन गले के जो दोनों कोने हैं नीचे साइड के, दोनों जगह पर हमें कट लगाना है ये इस प्रकार से, तभी ये खुलेगा अच्छी तरह से और पाइपिंग आपकी फिनिशिंग आएगी ये ऐसे। और उसके बाद देखिएगा यहाँ पर अगर हल्का फुल्का छांटने की आवश्यकता है तो आप छांट सकते हैं, आमतौर पे ज़रूरत नहीं होता है, लेकिन फिर भी अगर कहीं पे पतला मोटा हो गया, बिगिनर्स से अक्सर गलतियाँ होती हैं, तो यहाँ पर आप इस प्रकार से हल्का हल्का इसको छांट लेंगे पाइपिंग को फिट करने के बाद। और चौकोन गले पर छोटे छोटे कट्स लगाने की आवश्यकता नहीं होती है, ये दोनों कॉर्नर पर ही आपको कट लगाना है, इस बात का खास ध्यान रखेंगे बस। और उसके बाद इसको हम आसानी से पलटा सकते हैं। अब ये इतना फिट करने के बाद यहाँ पर हम इसको मोड़ेंगे। कुछ लोग ऊपर से पहले सिलाई लगाते हैं उसके बाद इसको पलटाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है, डायरेक्ट हम पलटा सकते हैं। ऊपर से सिलाई लगाने वाला फार्मूला भी बहुत लोग यूज़ करते हैं, लेकिन डायरेक्ट पलटाएंगे तो पाइपिंग बहुत अच्छी बनेगी। ये देखिए इस तरह से इसको पूरा मोड़ लेना है। जितना पतला आप चाहें उतना बना सकते हैं, मोटा बनाना चाहें मोटा भी बना सकते हैं, ये आप लोगों की चॉइस के ऊपर डिपेंड करेगा। ये इस प्रकार से जो है एक बराबर इसको निकालते हुए हम यहाँ पर लगाएंगे पूरी सिलाई। और सिलाई कहाँ लगानी है, पाइपिंग के बिल्कुल नीचे, क्योंकि ये ब्लाउज के ऊपर चला हुआ सिलाई है तो ख़राब नहीं दिखना चाहिए, जिसकी वजह से हम पाइपिंग के बिल्कुल नीचे सिलाई लगाएंगे। तो ये आप लोग यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए। और जिन लोगों को उरेब पाइपिंग कटिंग करने में प्रॉब्लम होती है, उरेब कपड़ा क्या है ये समझ में नहीं आता, तो उन सभी के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक दिया है, आप लोग चेक कर सकते हैं कैसे उरेब कपड़ा काटा जाता है और कैसे हम उसको एक इंच की पट्टी कटिंग करते हैं। और फिर ये जो बेसिक ट्यूटोरियल मैंने दिया गोल गले पर कैसे बनाना है, वो भी आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। चौकोन गले का भी आप लोग ये देख लिए, तो आप लोगों का जो पाइपिंग रिलेटेड प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और Dori piping के लिए भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है। तो ये इस प्रकार से पूरा पाइपिंग हमें निकाल लेना है। फ्रेंड्स, आप लोग हमारी नए चैनल आरडी boutique पर ज़रूर एक बार विजिट करें, क्योंकि वहां पर मैं बिगिनर्स को टारगेट करते हुए अभी बहुत ज़्यादा वीडियोस डाल रहा हूं। तो जितने भी बिगिनर्स हैं मैं चाहता हूं कि उस चैनल को सब्सक्राइब करें। आप भी चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि वहां पर भी आप लोगों को अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को मिलेंगी। ये पाइपिंग पूरा लगाने के बाद मैं आप लोगों को एक और इम्पॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ चौकोन गले के लिए, तो उसको भी देख लीजिएगा। तो ये लग गया पाइपिंग पूरा।
अब यहाँ पर आप लोग देखेंगे कितनी फिनिशिंग के साथ हमने इस पाइपिंग को लगाया है। एक बराबर पाइपिंग आप भी इसी प्रकार से लगाएंगे। अब बात आती है चौकोन गले के जो नीचे दोनों किनारे हैं, ये दोनों किनारे बराबर बिठाने के लिए हम एक फार्मूला यूज़ करते हैं सुई धागे का। वो कैसे करना है इसको भी थोड़ा सा देखेंगे। ये जो कॉर्नर है इसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये एक कॉर्नर और ये दूसरा कॉर्नर, तो इन दोनों को हम सुई धागे से बांधेंगे अंदर की तरफ से। तो यहाँ पर करते हैं सुई धागे का प्रयोग। ये देखिएगा, ये इस तरह से हम अंदर की तरफ से, तो ये देखेंगे, ये अंदर की तरफ से जो कॉर्नर है उसको हल्का सा बांध लेना है। इसको बांधने का जो फ़ायदा है ये मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसको बांधने के बाद। तो ये कॉर्नर हमने बांधा, मजबूत इसको बांध लेना है, तो ये जो चौकोन गला है आपका बराबर बैठेगा। बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। चौकोन गला बनाने में प्रॉब्लम होती है, ठीक से यहाँ पर पाइपिंग पलटता नहीं है, तो उसके लिए भी मैंने बता दिया। और पलटाने के बाद इस प्रकार से आप सुई धागे का यूज़ करेंगे तो बराबर बैठ जाएगा। दूसरी साइड भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ताकि किसी को भी कोई कंफ्यूजन ना रहे। वीडियो हालांकि थोड़ा सा लंबा हो जाएगा टॉपिक के हिसाब से, लेकिन फिर भी नॉलेज पूरी देना मेरा उद्देश्य होता है। ये इस प्रकार से सुई धागे की मदद से बांध लेना है। आप इसको सिलाई से भी कर सकते हैं, लेकिन सिलाई में उतनी फिनिशिंग सभी लोग नहीं ला पाते, इसलिए मैं इसको सुई धागे से बता रहा हूँ। ये इस तरह से। उसके बाद आप देखिए ये जो पाइपिंग है काफ़ी अच्छी तरीके से एक चौकोन गले के शेप में बन जाता है और ये फैलेगा भी नहीं। जब इस प्रकार से आप बांधेंगे तो जो शेप आपने बनाया बिल्कुल उसी शेप में ये बराबर बैठेगा। तो चलिए देखते हैं अब किस तरह का पाइपिंग हमने लगाया है। तो ये देख सकते हैं आप, ये जो पाइपिंग है हमने इस प्रकार से लगाया। हल्का सा यहाँ पर ये कैंची की मदद से इसको बिठा लेंगे, ये ऐसे। अब देखिए आप, ये पाइपिंग पूरा लग के तैयार है। इसी तरह से आप लोग भी लगाइए चौकोन गले के लिए। मेरे पास बहुत से रिक्वेस्ट आए थे कि सर किस प्रकार से हम चौकोन गले को अच्छे से बना सकते हैं। मुझे लगा कि ये वीडियो बनाना बहुत ही ज़रूरी है ताकि बिगिनर्स को हेल्प हो। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ ही हमारे नए चैनल आर डी boutique पर भी एक बार ज़रूर जाकर के विजिट करें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे सभी लोगों को मिल जाएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।